नमस्कार, हेल्थ इप सेरल बे आपका स्वागत है दोस्तों मेरे चनल को जादा से जादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसे टेपस ऐसी जानकारी लेकर आते हैं जो आपके लिए जानना बहुत इंपोजन्ट और आपके लिए लाबदायक साबित होते हैं तो चलिए दोस्तों आईए आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास आईए आजम सभी नाकफणी के फायदे और नुकसान के बारे में जानते हैं नाकफणी सबजी का एक रूप है यह पौधा काटेदार होता है इसे वज कंठा के नाम से भी जाना जाता है यह एक केक्टस है जो सूखी बंजर जगहा पर उखता है इसके पौधे को बहुती कम पानी की आवशकता होती है यहाँ पौधा सबसे पहले मेक्सिको में उगाया गया था और अब भारत में भी बहुत जादा असानी से उपलब्ध है नाकफणी स्वाद में कड़वी और प्रकृती में बहुती ज़्यादा उश्ण होती है नाकफणी में राइबो फ्लेविन, विटामिन B6, तामबा, आरन, फाइवर, विटामिन A, विटामिन C, विटामिन K, केलशियम, पोटेशियम, मेगनीशियम और मेगनीश शामिल है यह कुछ जैविक योगे गुनों से भरपूर होती है जैसे फाइटो केमिकल और इनका एक भैत्रपून स्ट्रोड है आईए आज हम सभी जानते हैं नाकफणी से होने वाले फाइदों के बारे में नाकफणी केलोरीज में कम, वसा से भरपूर और कलिस्ट्रोल में कम होने के साथ साथ कही महतपून पोशक तत्वों का श्रोत है नाकफणी का छिलका काफी मोटा और काटेदार होता है जिससे निकालने के बाद अंदल के भाग को खाया जाता है अपने आहार में नाकफणी को मिलाने से स्वास्ते को कई फाइदे मिलते है जैसे की पाचन क्रिया में सुधार होता है इससे जी हाँ नाकफणी केक्टस का एक रूप होता है इससे लिए यह बहुत रेशिदार होता है और इसमें बहुत अधिक आहार फाइबर होता है क्योंकि यह आतों के कारियों के लिए बल्क जोड़ता है यह दस्त और कप्स के लक्षनों को कम करता है इसके आलावा शरीर में अत्रिक फाइबर सक्रिय रूप से कलेस्टरॉल की मातरा को कम कर सकता है इससे आपके दिल के स्वास्ते की रक्षा भी हो सकती है इसके आलावा न और ग्रालिन को रिलीज करने से रोगता है यह एक भूग को बढ़ाने वाला एक हार्मोन है इसके आलावा यह संत्रित वसा और केलेस्ट्रॉल में बहुत ज़्यादा कम माना जाता है लेकिन यह चयापचे की शम्ता से भरपूर होता है इसलिए यह बिना वजन घर्टाए नागफणी का उप्योग है त्वचा के लिए बेहत लाबदायक जीहा नागफणी में मौजूद फाइटो केमिकल और एंटी ऑक्सिडेंट गुन समय से पहले उम्र के लक्षणों के खिलाफ एक अच्छा रक्षात्मक तंत्र है सेलुरेर्ट चयापचे के बाद मुक्तकन त्वचा पर रह जाते हैं जो आपकी त्वचा को प्रभावित कर सकते हैं और नागफणी खाने से आप अपनी त्वचा को स्वस्थ और युवा बनाए रख सकते हैं इसके साथ साथ ये कैंसर के इलाज में भी काफी लाबदायक होता है नागफणी में पाय जाने वाले फ फाइदेमंद योगिक है जो शरीर में मुक्तकर्णों की तलाश करते हैं और कैंसर कोशिकाओं में स्वस्त कोशिकाओं के डियने को परवरितित करके पहले उने समाप्त कर देते हैं नाखफणी में विटामिन ए और फ्लेवरनोड की सामगरी को तचा फेफडे और मुग के कैंसर के लिए लापकारी माना गया है नाखफणी के बेनेफिट जानते हैं हम मेटापॉलिजन के लिए स्वस्त के मामने में नाखफणी के सबसे महत्वपुन पहलूँ में से एक इसके खनिच और विटामिन सामगरी है नाखफणी में थाइमीन, नियसीन और विटामिन B6 शामिल होते हैं जो सबी सेलूलर चैप पचे के महत्व को अच्छा समझते हैं और पूरे शरीर के इंजाइम कारन को वी नियमित करते हैं एक स्वस्थ अंग प्रणाली और हार्मोनल संतुलन असानी से वजन कम करने में मदद करते हैं स्वस्थ मास्पेशियों को बढ़ावा देते हैं और पूरे शरीर को ठीक करता है इसके अलावा मजबूत हड्यों के लिए नाकवनी लापकारी होती है इस शक्तिशाली केक्टस पत्ती के खनिच सामगरी में केल्शियम का एक अच्छा और मामुली स्तर शामिल है जो शतिग्रस्थ होने के बाद मजबूत हड्यों के निल्मान और हड्यों की रिपेर का एक अनिवारे हिस्सा होता है इस पौदे में बैग्निशयम भी शामिल है जो अनिद्राथ चिंता या बेचैनी से ग्रस्त लोगों के लिए नील पैदा करने के लिए एक उपयोगी खनिच है यह शरीर में सेरोटनिन को रिलीस करता है जिसके परिणाम स्वरूप मेलाटोनिन का स्थर बढ़ जाता है निकाले जाने वाले रस को शरीर के विभिन अंगों को सुझन को कम करने वाले प्रभाव देखे गए हैं जिनमें गटिया जोडों के दड़ मासपेशियों के तनाव से जुड़े हुए लक्षन भी शामिल है इसके रस को प्रभाविश शेत्र पर लगाए या अधिक लाबों का आनंद लेने के लिए सबजी का प्रियोग करें इसके अलावा नाकफवनी का उप्योग बहुत जगा किया जाता है और यह डाइबिटीज को कम करने में भी इस्तेमाल लाया जाता है नाकफवनी के पतों से तेयार रस शरीर के भीतर गुलोकोस के स्तर के लिए शक्तिशाली नियमिक हो सकता है टाइब टू डाइबिटीज वाले मरीजों के लिए यह गुलोकोस के स्तर में कम पैक्ट पैदा कर सकता है जिससे मदुमे को मैनेज करना असान हो जाता है Alcer के इलाज के लिए भिया आफ नागफवनी का प्रियोग कर सकते हैं गैस्ट्रिक अलसर के इलाज के रूप में नागफवनी के परामपरिक उप्योग के बाद हाल के अधियनों में इन प्रभावों का सत्यापन गिया है आमतोर पर नाक पेशियों में तलर पढ़दार्थ और रेशेदार पढ़दार्थ गेस्ट्रिक अलसर के विकास को रोपते हैं और इलकोहल के अत्यदिक खतब के कारण विक्सित होते हैं इसलिए ऐसे लोगों के लिए जो नियमित लोग से इस दर्दनाग स्थिती से ग्रस्त हैं उनको इस शक्तिशाली जड़ी बूटी को अपने आहार में शामिल करना चाहिए लेकिन जहां इतने फायदे हैं आपको नाकफनी के यूज़ करने के उसी के साथ साथ कुछ एक नुक क्लाइसेमिक बना सकता है और यह ऑप्रेशन से पहले भी अत्यादिक उप्योग नहीं किया जाना चाहिए और क्यूंकि इसे गुलुकोज और रकोशिकाव को सी नियमित करना मुश्किल हो जाता है इन वास्ते समंदित चिंताओं के अलावा नाकफनी आपके आहार के लिए एक स्वादिस्ट और अत्यादिक पोस्टिक है तो दोस्तों इस प्रकार से अगर आप नाकफनी का यूज करते हैं अपने जीवन में तो आप भहुत सारे लावों को यूहीं उठा पाएंगे तो दोस्तों ये थे आज की जानकारी आप सभी के लिए लेकिन इसके साथ साथ आपको एक बात का और खयाल रखना चाहिए क्योंकि हमारा स्वास्ते जो है वो सबसे देश कीमती धन है हमारे लिए अगर हम स्वास्त है तो दुनिया की हर एक चीज हमारे लिए खूपसूरत है अगर हमारी बोडी कोई भी बिमारी घर कर जाती है आ जाती है तो हमारे अपनी डाइट को always balance रखें अगर आप अपने खानपान में नियमित रूप से बदलाफ परके हर एक चीज को शामिल कर रहे हैं जो की जरूरत होती है जब शरीर में आपको पता चल रहा है कि मैंने बहुत दिनों से केवल मीठा मीठा ही खाना खाया है तो सभाविक सी बात है जो आपको चाहिए होगा विटामिन सी चाहिए होगा वो नियमित से मिलेगा और आपके वल मीठा खा रहे हैं कुछ एक दिनों से लगातार तो उसकी कमी तो होई रही है शरीर में इसलिए अपनी डाइट को balance करना बहुत जादा जरूरी है सुबा से शाम तक के खाने से ऐस प्लान बनाए या ऐसा डाइट चार्ट बनाए जिससे की हर एक चीज़ शामिल हो जिससे की आप स्वस्त रह सके या आपको स्वस्त रहने में मदद मिल सके तो दोस्तों यह ती जानकारी आप सभी के लिए आप भी इसका प्रियोग करें और स्वस्त रहें आगे की वीडिय और एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूले और मेरी इस वीडियो को लाइक जरूर करें क्योंकि हमें कुछ ऐसे ही और बड़े वीडियो बनाने की प्रेना मिलती है